हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। उम्मीद करता हूँ आप लोग एकदम बढ़िया होंगे, शानदार तरीके से होंगे। आज से हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है वर्क पावर एंड एनर्जी। याद रखिएगा नीट में यहाँ से दो से तीन सवाल पूछे जाते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। और ये चैप्टर बच्चा पार्टी कॉम्बिनेशन है प्रीवियस चैप्टर काइनेमेटिक्स का and friction Newton's law of motion का। तो आपने अगर इससे पहले का Playlist नहीं देखा है तो यार आप देख सकते हैं, कमेंट में पिन किया हुआ वीडियो चेकआउट कर लीजिए। प्रचंड सीरीज आप देख रहे हैं, एब्सोल्युटली फ्री है, इससे बेहतर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। एक बार आप देखोगे ना, trust me you will be in love with physics. अच्छा, अब दूसरी सबसे खास बात, अगर आपको वर्क पावर एनर्जी के क्वेश्चंस करने में दिक्कत हो रही है तो हमारे TELEGRAM में ज्वाइन कर लेना, बिकॉज जैसे ही लेक्चर खत्म होता है बच्चा, मैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे सवाल भी देता हूँ एंड साथ ही साथ हमारे लेक्चर के नोट्स भी आप लोगों को मिल जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। अगर आप लोग नए हैं इस प्लेटफॉर्म पर तो be a part of this beautiful family and do not forget to press the bell icon, because जब भी आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और हमेशा आते रहता हूँ। इसके साथ बच्चा ये हमारा सक्सेस मंत्रा बॉक्स क्या है ये, तो यहाँ पर हमारी लाइव क्लासेस चलती है, पेड बैचेस, जो स्टूडेंट्स मुझसे सेपरेटली पर्सनली पढ़ना चाहते हैं, अपने डाउट क्लियर करना चाहते हैं। सबसे खास बात, दिसंबर 2024 तक अपना सिलेबस, 2023 सॉरी, दिसंबर 2023 तक अपना सिलेबस खत्म करना चाहते हो। आप कहीं भी पढ़ रहे हो, अगर सिलेबस लेट खत्म होगा तो रिवीजन नहीं कर पाओगे एंड फिजिक्स में रिवीजन करना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फिर ही तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो पाएगी ना। तो मेरे बैच की खास बात यह है, इलेवेंथ की फिजिक्स, ट्वेल्थ की फिजिक्स, साथ में Chemistry भी बच्चा, और हम अब हम बायो के लेक्चर्स भी प्रोवाइड करने वाले हैं इन जस्ट 8000। इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप सिंपली क्लास 24 एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, अपना एनरोलमेंट लीजिए और उसके बाद आपको मेरी लाइव क्लासेस दिखाई देने लगेंगी, ठीक है। एंड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, आप इस नंबर पर कॉल कर लीजिए, व्हाट्सअप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, जल्दी रिस्पॉन्ड मिलेगा। आज की क्लास के अंदर हम करने वाले हैं बच्चा इतने सारे मुद्दे पर चर्चा, और यकीन मारी मानिए इस तरीके से आपको पढ़ाऊंगा ना कि फिजिक्स के साथ यार 100% प्यार हो जाएगा। आपको अगर थोड़ी सी भी डाउट रहती होगी या बड़ी सी भी डाउट रहती होगी ना, वो सबके सब छूमंतर होने वाली है। All you have to do is focus on the lecture, अच्छे से देखिए। मैं यहाँ इसलिए देख रहा हूँ बिकॉज मुझे स्क्रीन चलता हुआ दिखना चाहिए। स्क्रीन चल रही है हमारी, हाँ जी, सब कुछ चल रही है। तो ये वो टॉपिक है बच्चा लोग, ये हमारा लेक्चर का फ्लो है जो आज हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। इस पूरे चैप्टर को मैं तीन हिस्सों में खत्म करूंगा। आज हम पढ़ेंगे Work-Energy Theorem तक, फिर अगले क्लास में मैं आपको बताऊंगा मंडे वेडनेसडे फ्राइडे रात को हमारा लेक्चर आता है नीट का, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा पोटेंशियल एनर्जी और उसके कर्व और कैसे उसके क्वेश्चंस आते हैं, conservative forces, and then will discuss about the power. चलिए तो बात करते हैं सबसे पहले वर्क, कार्य क्या है। देखिए कार्य को समझने के लिए आपको थोड़ा सा प्रीवियस जो पढ़े हैं उसके ऊपर चलना पड़ेगा। मान लीजिए कोई सरफेस है, एम मास का ब्लॉक है, इसके ऊपर एक फोर्स लगा, एंगल थीटा है, सर ने सिखाया था थीटा की तरफ कॉस कंपोनेंट होता है और उसके तरफ कौन सा कंपोनेंट होता है बाबू, एफ साइन थीटा। अगर सरफेस चिकनी है, फ्रिक्शनलेस सरफेस है, तो ये यहां से यहां तक डिस्प्लेस्ड होके इधर आ जाएगी।
फ्रिक्शन अगर नहीं हुआ तो ये डिस्प्लेसमेंट करते हुए कहाँ पहुंच जाएगी, यहाँ पहुंच जाएगी। तो वास्तव में इसको यहां से यहां लेकर आया कौन, फोर्स लेके आया ना, कौन सा, एफ कॉस थीटा। और इस फोर्स से डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डी। तो वास्तविकता में बच्चा पार्टी ये जो F cos theta into D होता है डिस्प्लेसमेंट, इसी को हम क्या कहते हैं, वर्क डन कहते हैं। यानी आप अपने नोटबुक में अभी क्या लिखेंगे, मेरे लेक्चर्स को सुनते हुए नोट्स बनाइए, मैं आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा बच्चा कि फिजिक्स में आपको प्यार हो जाएगा। एंड गारंटेड आपके नीट के कोई भी क्वेश्चन हो, पीवाईक्यूज की जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो, आपके सारे क्वेश्चन बनेंगे। लेक्चर्स को ध्यान से सुनिए बस। तो वर्क का मतलब क्या होता है, force in the direction of displacement. ऐसे मत रटिए फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, याद करना है तो ऐसे करिए, force in the direction of displacement multiply by this D. तो इसी को हम वर्क कहते हैं, इसे हम कह सकते हैं एफ डॉट डी, है ना। तो ये आपको क्या मिल गया, वर्क का formula, vector F dot vector D. अब ये कैसी क्वांटिटी है वर्क, उससे पहले हम यूनिट की बात करते हैं। तो इसका यूनिट होता है न्यूटन मीटर और होता है बच्चा लोग जूल। ये ऐसा यूनिट है, अगर हम सीजीएस यूनिट की बात करें तो वो आपका ई आर जी अर्ग होता है और एक जूल में दस की घाते सात अर्ग होता है, ये भी आप याद रख लीजिए। अब बात करते हैं, इसका यूनिट तो हो गया, ये कैसी क्वांटिटी है। ध्यान से देखेंगे तो लगेगा कि सर फोर्स तो वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है, बिकॉज वो पॉजिटिव नेगेटिव जीरो हो सकता है, है ना, बात एकदम सही है। तो सर वर्क भी आपका वेक्टर क्वांटिटी हुआ, बट ये गलत है बेटा, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट है, स्केलर प्रोडक्ट है मेरी जान। अगर स्केलर प्रोडक्ट है तो जो रिजल्ट आएगा वो भी स्केलर क्वांटिटी ही होगा। अब कभी तुमने ऐसा सुना है कि जो एनर्जी होती है, यानी जो वर्क डन होता है, वो दिशा पर डिपेंड करता है? नहीं ना। तो ये आपका स्केलर क्वांटिटी हुआ, वर्क स्केलर क्वांटिटी है। अब दूसरी बात, वर्क का नेचर कैसा होता है। ये जो अभी हमने फॉर्मूला देखा ना, work is equal to F dot D, वही हमारा कांस्टेंट फोर्स है। ऐसे ये मुद्दे बनाते चलिए, मेरे क्लास की सबसे खास बात होती है हम अलग-अलग मुद्दे बनाते हैं। अब हमें यहाँ पर आपको दिखाना है कि work done by variable force, फिर हम उसके नेचर पर बात करते हैं। वेरिएबल फोर्स का क्या मतलब है? देखिए, जैसे मैं किसी बॉडी के ऊपर फोर्स लगाता हूं, ये एम मास की बॉडी है, इस पे मैंने टेन न्यूटन का फोर्स लगाया और बाद में मैं इस पे ना फोर्स लगा रहा हूं टेन एक्स प्लस फोर न्यूटन का। आप बता सकते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है? हाँ सर, इजीली पता चल रहा है। सर जो ऊपर वाली फोर्स है दस न्यूटन, वो कांस्टेंट फोर्स हुई, तो इससे रिलेटेड जो फॉर्मूला हमें अप्लाई करना होगा कांस्टेंट फोर्स का, वो एफ डॉट डी होगा वेक्टर में।
लेकिन ये वाली जो फोर्स है ना, वो वेरिएबल फोर्स बोली जाती है। वेरिएबल फोर्स का मतलब होता है यहाँ पे एक्स वाई जेड के फॉर्म में इक्वेशन का आना। अब बच्चा एक्स कुछ भी हो सकता है, वाई कुछ भी हो सकता है, जेड कुछ भी हो सकता है। एक्स की वैल्यू आप वन टू थ्री रखोगे, वन रखोगे फोर्टीन न्यूटन, टू रखोगे ट्वेंटी फोर न्यूटन, दस दूनी बीस प्लस चार चौबीस, तीन रखोगे थर्टी फोर न्यूटन, मतलब फोर्स वेरी कर रहा है। और जब भी फोर्स वेरी करता है बच्चा पार्टी, मेरी जान बाल लाल बाल गोपाल बच्चा लोग, तब यही वर्क डन का फॉर्मूला इस तरीके से चेंज हो जाता है, वेक्टर एफ डॉट में डी एक्स, यानी कि वेरिएबल फोर्स की वजह से वर्क डन ये से निकलता है। नीट पिछले कई सालों से एक पैटर्न इस चैप्टर से बहुत पूछता है। मैं आपको हर तरह के पैटर्न इस लेक्चर में सिखाऊंगा। लेक्चर की लेंथ जितनी भी जाए उसे जरूर देखना, छोड़ना मत, और कमेंट करके बताना बच्चा आपको कैसा लगता है। जैसे फोर्स दिया है टू एक्स प्लस फोर, तो x बराबर जीरो मीटर से लेकर के x बराबर में दस मीटर तक हमें वर्क डन पूछा है। क्या बताइए इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा? वीडियो को रोकिए और कमेंट करके बताइए, एफ डॉट डी या F dot D X. Sir साफ साफ पता चल रहा है यार, ये वेरिएबल फोर्स है ना, तो वेरिएबल वाला वर्क डन का फॉर्मूला आएगा। इंटीग्रेट करना है, अब इसका integration two x plus four and then d x. Speed में होना चाहिए बच्चा, NEET is all about speed and accuracy. और जो हमारे पेड बैचेस में ज्वाइन करता है उन बच्चों को मैं यही सब सिखाता हूँ। ऐसा नहीं है कि आप मेरे वाई टी के लेक्चर्स को ना दे, देखते देखते हुए क्रैक नहीं कर सकते। एक सौ साठ प्लस मार्क्स एक सौ अस्सी में से नहीं ला सकते, फिजिक्स में डेफिनेटली ला सकता है, but you need to solve lot of questions. यहाँ लेक्चर में कराता हूँ, बट इसके बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जरूर करा करें। And for that Telegram join करो। तो two as it is, x की पावर वन है उसमें एक जोड़ दिया, यही रूल होता है इंटीग्रेशन का। डब्बा बनाया जीरो से दस, फिर फोर, फिर ये एक्स जीरो से लेकर के दस। बेसिक मैथमेटिक्स कच्ची है तो मैंने वीडियोस बनाई है, जरूर देख लीजिए। टू से टू कट गया, एक्स का स्क्वायर यानी कि सौ माइनस में जीरो मतलब सौ, और दस चौके कितना हो गया चालीस, तो आपका आंसर कितना आ गया एक सौ चालीस जूल। अब बताइए ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। तो अगर वेरिएबल फोर्स के सहारे सवाल आता है तो हम इस तरीके के क्वेश्चंस को समझ लेंगे, दिमाग में रख लेंगे और हमें इसे इसी तरीके से क्या करना है बच्चा, सॉल्व कर लेना है। ठीक है, आइए अब मैं बात करता हूं नेचर ऑफ वर्क डन की। कार्य का नेचर कैसा होता है? तो बच्चा कार्य ना आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, कार्य आपका ना नेगेटिव भी हो सकता है, और कार्य ना आपका जीरो भी हो सकता है। बेशक यह स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन ये पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो तीनों हो सकता है। जरा देख करके बताइए सर कैसे, एग्जाम्पल के तौर पर बताओ सर। ये देखो यहाँ पर फोर्स लगा एक्सटर्नल, ये कोई सरफेस है, एम मास का ब्लॉक है और यहाँ पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दे रखा है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट यहाँ हो जाएगा। हम ऐसा मान लेते हैं यहाँ पर कि F X external is greater than friction, तो ये यहाँ से खिसक करके यहाँ आ गया। अब अगर मैं यहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स की वजह से वर्क डन कैलकुलेट करूं तो एफ डी कॉस में जीरो होगा ना, क्योंकि फोर्स का डायरेक्शन एंड डिस्प्लेसमेंट का direction both are in the same way, दोनों एक ही तरीके से हैं, जहां फोर्स है वहीं डिस्प्लेसमेंट है, तो थीटा जीरो हो गया। एंड वी ऑल नो कि थीटा जीरो होते ही हमारे को कॉस जीरो वन मिल जाएगा, मतलब जो वर्क डन हमें मिला वो बच्चा क्या मिल गया, पॉजिटिव मिल गया। तो वर्क पॉजिटिव होता है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन के अंदर मैं बोलता कि इस ब्लॉक पर फ्रिक्शन फोर्स की वजह से बताइए वर्क डन कितना, तो डिस्प्लेसमेंट तो बाबू हुआ बॉडी का इस दिशा में, लेकिन फ्रिक्शन लग कहाँ रहा था, इस दिशा में हो रहा था। तब आप जब वर्क डन निकालेंगे तो यह हो जाएगा एफ डी कॉस 180। क्यों 180? बिकॉज डिस्प्लेसमेंट यहाँ है, फ्रिक्शन यहाँ है। कॉस 180 की वैल्यू क्या होती है, माइनस। तो देखो आ गया ना मजेदार। अब आपका वर्क डन क्या आया, नेगेटिव आया। तो वर्क डन पॉजिटिव भी हो सकता है, वर्क डन नेगेटिव भी हो सकता है। आप जरा जीरो की बात कर लेते हैं। ये कोई ग्राउंड है, ये एक दीवार है बच्चा लोग, ठीक है, और यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल में हमेशा कौन होते हैं, शुक्ला जी। शुक्ला जी इस दीवार के ऊपर ऐसे दबाव डाल रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। कौन सा फोर्स, नॉर्मल फोर्स या कोई भी फोर्स लगा रहे हैं, कैपिटल एफ। बताइए वर्क डन कितना होगा? क्या शुक्ला जी दीवार को खिसका पाएंगे? नहीं सर, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट तो है ही नहीं, और अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं है तो वर्क आपका क्या हो जाएगा बाबू लोग, जीरो हो जाएगा। बात आई समझ में? तो ये जीरो भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और आपका पॉजिटिव भी हो सकता है। इन्हीं सब सवालों के अंदर नॉर्मल फोर्स देखिए कहाँ लगता, यहाँ लगता। एमजी कहाँ लगता, यहाँ लगता। क्या ये नॉर्मल फोर्स किसी भी तरह का वर्क कर रहा है? नहीं, क्योंकि इसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट है ही नहीं। एमजी है ही नहीं, क्यों? क्योंकि एमजी और डिस्प्लेसमेंट में एंगल ही 90 है, नॉर्मल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट में एंगल ही क्या है, 90 डिग्री है। तो जब भी आप वर्क डन के सवाल कर रहे हैं, आप ये चीज जरूर ध्यान रखें कि वर्क डन किसकी वजह से पूछ रहा है, normal force, gravitational force, friction force, external force या फिर नेट फोर्स। बहुत इंटरेस्टिंग बात मैंने अभी जस्ट आपसे कही, अपने कॉपी में लिखिए, नोट अगर बना रहे हैं। देखो नीट के लिए नोट सबसे अच्छा वही होता है जो आप समझ समझ करके लेक्चर्स में लिखते चले जा रहे हैं। मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि अगर आप वर्क डन कैलकुलेट कर रहे हैं तो सवाल में सबसे पहले ये देखिए कि वर्क डन कौन से फोर्स की वजह से पूछा है, friction force, normal reaction, mg, external force या नेट फोर्स। अब ये नेट फोर्स क्या है, हम पढ़ चुके हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन के अंदर। एक एग्जांपल लेते हैं तो आपको बहुत बढ़िया से चमकेगा कि sachin sir वास्तव में कहना क्या चाह रहे हैं और समझा रहे हैं जो वो आपके दिमाग में घुसना चाहिए। आइए देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे बाबू लोग। तो ये एक ब्लॉक है, दस किलो का ले लूं, चलो दस किलो का ले लिया। इसके ऊपर ना बच्चा यहाँ पे सौ न्यूटन का फोर्स लग रहा है, एंगल थर्टी सेवन डिग्री है, coefficient of friction mu is equal to zero point two है, ये इस तरीके से ग्राउंड है, और इसका ना डिस्प्लेसमेंट हुआ है दस सेंटीमीटर। ये बॉडी यहाँ पर खिसक करके आ गई है इस फोर्सेस के प्रभाव के कारण यहाँ आ गई। अब यहाँ पर आपको बोलता है work done by the net force कितना हुआ, या work done by friction force कितना हुआ, या work done by the external force कितना हुआ, कुछ भी पूछ सकता है, बट मैं आपको नेट फोर्स बताता हूँ क्या है। ऐसे सवालों को डील करना मैंने आपको प्रीवियस क्लास में सिखाया था। सबसे पहले सौ न्यूटन की वजह से ये बॉडी मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये पूरे बात इस बात पर निर्भर करता है कि इस बॉडी और सरफेस के बीच में फ्रिक्शन मैक्सिमम कितना है, क्योंकि मैक्सिमम फ्रिक्शन ही आपको बताएगा कि बॉडी रुक रही है या बॉडी चल रही है। तो चलिए हम सबसे पहले एफ एस मैक्स निकालते हैं। एफ एस मैक्स कितना, तो mu S into N. Mu S कितना है टू बाई टेन, और एन कितना है, यस आप एन बराबर एम जी लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ फोर्स देखिए कुछ इस तरीके का है। कितना है, सौ न्यूटन का है। एंगल कितना है थर्टी सेवन डिग्री, इधर हो जाएगा एक फोर्स लगेगा थीटा की तरफ, ये आपका हो गया सौ। अच्छा कॉस सैंतीस आपका चार बटे पाँच होता है, ट्रायंगल मेथड हमेशा सिखाया है, तो ये आपका अस्सी न्यूटन हुआ, और नीचे की तरफ आपका हो जाएगा हंड्रेड साइन सैंतीस, यानी कि ये आपका सिक्सटी न्यूटन हो जाएगा। और नॉर्मल फोर्स वेट, वेट इसका दस का कितना, एम जी के हिसाब से सौ न्यूटन हुआ। तो नॉर्मल फोर्स एन बराबर में एम जी, एन बराबर में ये N is equal to this, तो एक सौ साठ न्यूटन हुआ बच्चा। तो ये आपका हुआ एक सौ साठ कटा, तो कितना न्यूटन आ गया, बत्तीस न्यूटन आ गया। यानी बॉडी को रोक कर रखने वाला फोर्स कितना है, बत्तीस न्यूटन। पीछे की तरफ लग रहा है फ्रिक्शन फोर्स, ये आपका एफ एस मैक्सिमम पीछे की तरफ लगेगा, बॉडी यहाँ मूव करने वाली है तो, क्योंकि फोर्स ऐसे लगा रहा है ना। अब बॉडी को सरफेस के अलोंग चला कौन रहा है, अस्सी न्यूटन। क्या एक्सटर्नल फोर्स अस्सी न्यूटन इज ज्यादा than this F S maximum? Answer है हाँ। तो बॉडी पर नेट फोर्स कितना हो गया, तो नेट फोर्स हो गया अस्सी इधर minus friction F S maximum, जो कि है बत्तीस न्यूटन। तो अस्सी में से तीस चला गया पचास, पचास में से दो और घटा दीजिए तो अड़तालीस न्यूटन का जो फोर्स है बच्चा लोग वो आपका एफ नेट है। अब आपका वर्क डन हो जाएगा अड़तालीस इंटू डिस्प्लेसमेंट आपका कितना था बाबू, दस सेंटीमीटर, मतलब एक बटे में सौ कट गया, तो फोर पॉइंट एट जूल, ये है आपका वर्क डन। बहुत अच्छी वैरायटी का सवाल है। इस क्वेश्चन के अंदर हमें समझने वाली जो चीज है वो ये है कि जब हम वर्क डन निकाल रहे हैं तो पहले हमें ये देख लेना होगा कि फ्रिक्शन लग रहा है क्या। अगर फ्रिक्शन लग रहा है, क्या वो फ्रिक्शन इतना सफिशिएंट है कि एक्सटर्नल फोर्स को टॉलरेट कर ले, तो बॉडी मूव ही नहीं करेगी तो वर्क डन जीरो हो जाएगा। और अगर बॉडी मूव कर रही है तो कितना, तो आपके सामने है net force multiply by displacement. चलिए इसी में हम एक और पैटर्न सीखते हैं बच्चा।
पॉजिटिव नेगेटिव तो हमने कर लिया, ये भी हमने आपको सिखा दिया। चलिए ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है, बिकॉज मैंने आपको ऐसा एक मस्त क्वेश्चन अभी अभी कराया। जो भी बच्चे इस वीडियो के इस सेगमेंट तक पहुंचे हैं वो कमेंट करके बताएं। देखिए बेटा, मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता कि कितने वीडियोस को कितने लोग देख रहे हैं, क्या व्यूज़ पे आ रहे हैं, आई डोंट केयर। मुझे बस इतना है कि मेरा एक बच्चा भी इस वीडियो को देखे ना, उसे फिजिक्स से प्यार हो जाए। और वीडियो के इस हिस्से में अगर आप पहुंचे हो, आपको प्यार हो गया, तो ये क्वेश्चन करके कमेंट करके बताओ, यस BABA SSP का बच्चा पार्टी हूँ, क्वेश्चन करके दिखाता हूँ। इतना प्यारा कंटेंट है बच्चा, इसी कंटेंट के लिए बहुत सारे लोग लाखों रुपए भरते हैं एंड बहुत सारे जगह पर लाइव क्लासेस में आके इसे एक साथ ख़त्म किया जाता है। We will do it also, but मैं चाहता हूँ एक बार पहले पूरा अच्छे से पढ़ लीजिए। यूट्यूब में ही मैं पूरा दिसंबर तक आपका सिलेबस खत्म करा दूंगा 2023 तक, अगर आप लेक्चर्स को अच्छे से फॉलो कर रहे हो तो। हर चैप्टर तीन क्लास में ख़त्म हो रहा है यार, इससे बेहतर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। दस घंटे मैं भी इसी चैप्टर को खींच सकता हूँ, लेकिन कोई मतलब नहीं है। आप कॉन्सेप्ट सीखने के बाद ना मुझे कितना आता है, sachin sir को कितना आता है, ये मायने नहीं रखता कि मेरे स्टूडेंट्स क्रैक करेंगे। sachin sir के लेक्चर्स को देखने के बाद आपके अंदर, sachin sir के स्टूडेंट्स के अंदर क्वेश्चन करने की भावना बढ़ चुकी है, तब आप नीट को क्रैक कर जाएंगे। और मेरी कोशिश यही रहती है कि कॉन्सेप्ट इतना बढ़िया से समझा दूं, सवालों के माध्यम से कॉन्सेप्ट को इतना बढ़िया से समझाऊं कि आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आए आप उसे करने लग जाएं। करने में मज़ा आ रहा है ना, तो कमेंट अपना प्यारा से ज़रूर करना। चलिए, तो ये आप क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इसी का एक और पैटर्न आपको सिखाता हूँ, देखो कैसा पैटर्न आता है। एक ये भी हो जाएगा। इस क्वेश्चन के अंदर बहुत सारे हैं जो आप कर सकते हो, ठीक है। ये पीडीएफ मैं आपको दूंगा TELEGRAM के अंदर, दो तीन सवाल एक जैसे सिमिलर लगता है तो मैं उन्हें छोड़ता हूँ, आपके ऊपर रखता हूँ, आप उसे करिएगा। Calculate the work done by force, ये क्वेश्चन भी नीट में बहुत पूछता है, ये पैटर्न का भी बहुत आसान है बच्चा। क्या करना होता है इसमें, देखो आपको वर्क डन बोल रहा है ना, तो work done is equal to basically होता क्या है, फोर्स। तो थ्री माइनस टू फोर, इतना टाइम नहीं रखने का नीट में, सीधा डॉट लगाया, डिस्प्लेसमेंट, ये आपका इनिशियल है, ये आपका फाइनल है। थ्री माइनस माइनस टू यानी कि फाइव, छः माइनस में एक गया तो five, minus two minus three यानी कि माइनस फाइव, उत्तरी की सब हो गया। तो डिस्प्लेसमेंट फाइनल माइनस में इनिशियल, तो तीन दो पाँच, छः में से एक गया पाँच, माइनस दो माइनस तीन माइनस में पाँच हो गया, तो तीन पचे पंद्रह माइनस में दस, चार पंचे माइनस में बीस, कितना हो गया, माइनस में फिफ्टीन जूल। डन, ये आपका आंसर क्या था इसमें। अब ऐसे ही क्वेश्चन में आप ज़्यादा समय ना लीजिए, क्योंकि नीट में हमें क्या ध्यान रखना है, स्पीड एंड एक्यूरेसी, और वही स्पीड को बढ़ाने के लिए कॉन्सेप्ट को पक्का करना होता है। चलो बच्चा, तो एक ये पैटर्न भी हो गया। अब एक और चीज़ आपको सिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ही है, कॉन्सेप्ट ऑफ ग्राफ समझ लो।
ये भी आपको नीट के पीवाईक्यू से मिलेंगे। और ग्राफ को करने का तो हमेशा से मैं आपको एक बहुत ही प्यारा तरीका सिखाता हूँ, आज भी वही सिखा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ये एफ है, ये आपका एक्स है, ये इस तरीके से बना हुआ है, ये आपका पाँच है, ये आपका दस है, ये ज़ीरो है और ये आपका दस न्यूटन है। This is a graph of F versus X, note करके लिखना, ठीक है। Graph of F versus X. किसी भी एफ वर्सेस एक्स के ग्राफ में अगर आपको वर्क डन बोला है तो क्या करेंगे, हमेशा ग्राफ के वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस को मल्टीप्लाई करिए, फोर्स इंटू एक्स। फिर आपको सवाल में जो पूछा है उसके साथ इसको मैच करिए। सवाल में पूछा है वर्क डन, क्या वर्क डन वाई और एक्स के साथ करने पर आ जा रहा है? हाँ, तो ऐसा हो जाए तो आपको हमेशा सवाल के अंदर एरिया ही निकालना है। इस ट्रिक को बिठा लो दिमाग पे, कभी भी जो सवाल पूछा हो, कभी भी एरिया दिया हो, एरिया सॉरी कभी भी ग्राफ दिया हो ना, सबसे पहले उसका वाई कोऑर्डिनेट एक्स कोऑर्डिनेट को मल्टीप्लाई करो। यहाँ सपोज कर लो मोमेंटम है, यहाँ टाइम है, तो मोमेंटम मल्टीप्लाई बाय टाइम क्या निकलेगा? कुछ नहीं निकलेगा। जैसे F is equal to P by T होता है, हाँ फोर्स इंटू टाइम है तो क्या होगा, change in momentum. Force into displacement क्या है, तो वर्क। और सवाल में पूछा वर्क ही हो, सवाल में पूछा मोमेंटम ही हो, तो क्या करना है, एरिया फाइंड आउट करनी है। तो इसकी एरिया क्या हो जाएगी, वन बाई टू, दस, एल्टीट्यूड कितना दस, कट गया तो दस जूल, खत्म। लीजिए कितने पैटर्न हो गए, एक जिसमें फ्रिक्शन दिया हो, एक जिसमें हमें फ्रिक्शन के साथ साथ नेट फोर्स पूछा या किसी भी इंडिविजुअल फोर्सेस की वजह से वर्क डन पूछा हो, तीसरा हमें इनिशियल फाइनल पोजीशन पता हो तो हमें वर्क निकालना आता है, और चौथा ग्राफ दिया हो तो हमें वर्क निकालने आता है। इतनी बातें क्लियर हो गई अच्छे से। अब एक और बहुत अच्छा सवाल है वर्क का कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे डील करते हैं, उसे भी मैं आपको बताता हूँ। आइए बच्चा, एक और बहुत ही प्यारा सा प्रॉब्लम है, चैन पुलिंग प्रॉब्लम। अच्छा, ये चैन पुलिंग अगर आप अभी समझ लोगे ना, तब आपको कल के नेक्स्ट क्लास के अंदर जो हमारा वेनसडे को लेक्चर आएगा, every Monday Monday Wednesday Thursday हम आपको लेक्चर प्रोवाइड करते हैं नीट का, उसमें आप पोटेंशियल एनर्जी में बहुत अच्छे से डील कर पाओगे। तो देखिए चैन प्रॉब्लम में क्या होता है, ऐसे टेबल होती है, उस टेबल पर इस तरीके से चैन का आधा हिस्सा, कुछ कुछ हिस्सा ऐसे रहता है और कुछ हिस्सा जो होता है ऐसे लटका होता है। सवाल ये कह रहा है कि चैन का जो मास है वो m है, टोटल लेंथ L है, और इसका L बटे एन हिस्सा जो है ना बाबू, वो लटका हुआ है। ठीक है, हमारा सवाल ये है कि इस चैन को अगर मैं खींचूं तो इतना पोर्शन पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल हो जाए, तो चैन को खींचने में work done, work done by gravitational force फोर्स कितना होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स कितना होगा। देखिए ये जो सिरा है ये तो ऑलरेडी सरफेस पर है, इसी सिरे को मुझे ऊपर लेकर के जाना है, करेक्ट। तो अब अगर मैं इस सिरे के लिए मास फाइंड आउट करना चाहूं तो वो मास कैसे निकलेगा? बड़ा ही सिंपल सा लॉजिक है। टोटल लेंथ कितनी है इसकी? एल। टोटल मास कितना है? एम। भाई अगर एल बाई टू होता तो मास कितना हो जाता? एम बाई टू। तो इसी तरीके से एल बाई एन में जो मास होगा वो आपका एम बाई एन होगा। और ये कैसी बॉडी है बच्चा? चैन सिमेट्रिक है, मतलब उसकी स्ट्रक्चर हमें दिख रहे हैं प्रॉपर, तो वो सिमेट्री हुआ। तो किसी भी सिमेट्रिक बॉडी का जो मास होता है ना वो कॉन्सेंट्रेटेड होता है उसके सेंटर ऑफ मास पर, पॉइंट पर। तो एंटायर मास आपका यहाँ पर है एम बाई एन, और नीचे की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है? M by N into G, क्योंकि मास आपका एम है, एम बाई एन है, तो उस पर फोर्स कितना लग गया? M by N into G. लेकिन खींच कहाँ रहे हो आप? इधर ऊपर। तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ इस मास का? ये देखिए एल बाई टू एन जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो फोर्स हो गया F D and then cos 180। सवाल देखिए क्या बोला है, एक्सटर्नल ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से कार्य कितना हुआ। तो फोर्स कहाँ लग रहा है? नीचे। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? ऊपर। अरे ये चैन आप खींचेंगे तो ऐसे ही होगा ना। इसी सवाल को और अच्छा मुझे करना हो, जेईई मेंस एडवांस के लेवल का करना हो, मैं यहाँ फ्रिक्शन भी दे दूंगा, मतलब यहाँ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन डाल दूंगा, बट अभी हम वो नहीं दे रहे हैं। आप पहले इसको समझिए, 180 क्यों हुआ? डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है, एमजी कहाँ लग रहा है? नीचे। तो एम अपॉन में N and then G and then displacement कितना है बाबू लोग? एल बाई टू एन, और कॉस 180 की वैल्यू कितनी होती है? माइनस वन। सो ये आपका हो गया M G L upon two N का square with sign minus one, और वो माइनस भी आ रहा है किसकी वजह से? ग्रेविटी, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। अगर मैं कहता एक्सटर्नल वर्क डन बताइए एक्सटर्नल फोर्स की वजह से, तो एक्सटर्नल फोर्स ऐसे लगता, मतलब कि इसके ऊपर ऐसे लगता फोर्स, और वो कितने के बराबर होता? एटलीस्ट एमजी के बराबर होता, क्योंकि अगर एमजी फोर्स से लटका हुआ है 20 न्यूटन से और मुझे उसको ऊपर की तरफ लेके जाना है तो मुझे उससे 20 न्यूटन से थोड़ा ज्यादा लगाना पड़ेगा, बट मिनिमम 20 तो लगाना ही पड़ेगा। It's a very good problem. ये हो गए। तो वर्क के अंदर इतने ही पैटर्न से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब वर्क में एक और टॉपिक आता है, उसे समझने के लिए हमें पहले काइनेटिक एनर्जी समझना पड़ेगा। बट पहले बताइए, यहां तक चमकीला है? चमकीला इन द सेंस क्लियर है, एकदम बढ़िया से फील आया है, तो प्लीज अपना प्यार जरूर दीजिएगा, एक हार्ट बना दीजिए कमेंट सेक्शन के अंदर, अच्छा लगेगा। आ जाओ, अब आपको सिखाता हूँ काइनेटिक एनर्जी थियरम। और इसमें जो क्वेश्चन छोटे, छोटे छोटे हैं बच्चा, उन्हें जरूर करिएगा। जैसे देखिए ये सवाल है, है ना, ये आप TELEGRAM से डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी की कि काइनेटिक एनर्जी होता क्या है। मोशन रिलेटेड सिंपल शुद्ध भाषा में याद रखिए, मोशन रिलेटेड जो हमारी एनर्जी होती है बच्चा, उसी को हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। बहुत ही सिंपल, ज़्यादा टाइम पास नहीं करेंगे इसमें। काइनेटिक एनर्जी का formula half mass into velocity का स्क्वायर, या फिर हम यहीं पर क्या कर सकते हैं, मास से मल्टीप्लाई, मास से डिवाइड, मास इंटू वेलोसिटी क्या बन जाएगा, मोमेंटम। ये बहुत बार आप यूज़ करोगे भी, क्लास ट्वेल्थ के अंदर साइक्लोट्रॉन वगैरह में बहुत अच्छी थियरी आती है ये। तो P is equal to under root of two M K. तो काइनेटिक एनर्जी का formula half M V square या फिर P square divided by two M, जहां पर P क्या है, लीनियर मोमेंटम, और M क्या है बच्चा पार्टी, तो मास। इसका यूनिट भी क्या होता है, सेम। इसका यूनिट क्योंकि एनर्जी है तो इसका यूनिट भी क्या होता है, जूल ही होता है। सीजीएस यूनिट क्या हो जाएगा, अर्ग हो जाएगा। काइनेटिक एनर्जी हमें समझ में आ गई, काइनेटिक चलने वाली एनर्जी। कोई चलती हुई चीज से आप टकराएंगे आपको ज्यादा चोट लगेगा, लेकिन रुकी हुई चीज है तो उससे आपको चोट नहीं लगेगा, क्योंकि चलती हुई चीज के पास ऊर्जा है, एनर्जी है, और वो एनर्जी कितनी है तो वो इस बात पर डिपेंड करता है कि उसका मास कितना है, उसकी वेलोसिटी कितनी है। जैसे देखिए ये पेन है और ये रिमोट है, इसका मास अलग है, इसका मास अलग है। मैं आपके तरफ मारूं, इसका वेलोसिटी अगर तेज कर दूं ना, भले इसका मास कम है लेकिन ये आपका जो सिर है उसको फोड़ सकता है, क्योंकि इसकी फिर काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इस चीज को फील करें, हाफ एम वी स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी क्या है कि चलते समय आ जाने वाली जो एनर्जी है वो है आपकी काइनेटिक एनर्जी। अब काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन बच्चा लोग वर्क के साथ बहुत ही सुंदर सा है। Work-Energy Theorem, अच्छा वेरी गुड थियरी, और इसे लोग बहुत गलत तरीके से करते हैं जिस वजह से सवाल फंस जाते हैं। हम इसे एकदम बढ़िया से समझेंगे। आइए देखिए, वर्क एनर्जी थियरी को समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं, सिंपल सा सरल सा एग्जांपल। बॉडी का मास m है, उस बॉडी का जो मास m था वो पहले u जितनी वेलोसिटी से चल रहा था, इनिशियल, फाइनल इसकी वेलोसिटी v हो गई। यहाँ से यहाँ तक उसने डिस्प्लेसमेंट कवर किया d जितना, इस पर एक्सटर्नल फोर्स लगा होगा F जितना। तो वर्क कितना हुआ, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है F, डिस्प्लेसमेंट d है, कॉस जीरो हुआ, ये आपका हो गया F इंटू डी, ये आपका इक्वेशन नंबर वन। अब काइनेमेटिक्स में ऐसा कोई इक्वेशन सोचिए बेटा जिसमें u भी हो और v भी हो, टाइम ना हो, डिस्प्लेसमेंट हो। तो एक ही इक्वेशन है from kinematics, two A D is equal to V square minus में u square, so A into D is equal to V square minus U square divided by two. इस इक्वेशन वन से, फ्रॉम इक्वेशन वन अगर आप देखें फोर्स की जगह पर तो मैं मास इंटू एक्सीलरेशन लिख सकता हूं, हाँ सर। तो mass into acceleration into D which is v square minus u square divided by two, correct correct. तो ये आपका हो गया m v square by two minus m u square by two. ये क्या हो जाएगा, फाइनल काइनेटिक एनर्जी। ये क्या हो जाएगा, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। इसे ही हम कहते हैं Work-Energy Theorem, यानी W is equal to change in kinetic energy.
किसी भी बॉडी पे होने वाला जो कार्य होता है वर्क, वो हमेशा उसमें काइनेटिक एनर्जी में चेंज के बराबर होता है। लेकिन बेटा अच्छे से समझना इस बात को, ये जो वर्क होता है ना, सिर्फ वर्क नहीं है, this is work done by all the forces. फिर वो चाहे कंजर्वेटिव फोर्स हो, चाहे एक्सटर्नल फोर्स हो, चाहे कोई भी फोर्स हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैंने फ्रिक्शन वगैरह नहीं लिया था, लेकिन अगर फ्रिक्शन होता तो उसकी वजह से भी हमारे को वर्क डन लेना पड़ता। तो किसी भी बॉडी के काइनेटिक एनर्जी में जो चेंज आता है वो हमेशा उस पे लगने वाले एंटायर फोर्सेस की वजह से होने वाले वर्क डन के बराबर होता है। इस चीज को हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से। आइए चलिए, ये देखिए यहाँ पे एक पांच किलो की बॉल है। चलिए एक पांच किलो की बॉल बना दिया हमने, ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। When falls through a height of 20 metre, ये यहाँ से गिरा, फॉल कर रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगा। उसके बाद जब ये गिरता है तो उसकी जो वेलोसिटी आती है 10 मीटर पर सेकेंड हो जाती है। अब देखिए, तुरंत देखिए, u हमें पता चल गया, v हमें पता चल गया, तो इसका मतलब है मैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाल सकता हूँ। तुरंत समझिए सवाल कैसे अटेंड कर रहे हैं सर। हाफ मास, मास कितना 5, v का स्क्वायर कितना 10, 10 का स्क्वायर कितना 100, तो ये काट दोगे बच्चा तो पचम पच्चीस यानी कि 250 जूल आ गया। तो डेल्टा के आपका 250 जूल ये फाइनल है, माइनस में इनिशियल करूंगा तो जीरो होगा because you zero था, तो 250 जूल माइनस में जीरो जूल यानी कि ये मुझे कितना मिल गया 250 जूल। तो सवाल में यू और वी दिखते ही डेल्टा के निकाल लो। अब क्या बोलता है, find the work done by air resistance, मतलब जब ये बॉल नीचे की तरफ आ रहा होगा, रेजिस्टेंस का मतलब क्या, मोशन के अगेंस्ट डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स। तो अब इस बॉडी पे या इस बॉल पे दो तरह के फोर्सेस हैं, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स है और दूसरा एयर रेजिस्टेंस है। तो जो हम लिखते हैं W is equal to delta K, उसमें ये जो W है that is actually the sum of all the forces, मतलब work done by gravity plus work done by air resistance is equal to 250 joule. अब वर्क डन बाय ग्रेविटी क्या होगा, mg, ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ लगता है, नीचे की तरफ, mg, मास कितना है 5, g कितना है 10, तो ये कितना हो गया 50 जूल। और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, 20 मीटर का डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है ना क्वेश्चन में, ये देखिए 20 मीटर का डिस्प्लेसमेंट है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया 20 मीटर का। तो ये आपका कितना हो जाएगा work done by the gravity, M G, M G है आपका 50, इंटू डिस्प्लेसमेंट है आपका 20 इंटू कॉस जीरो कर दो, क्योंकि work done is equal to F dot D, D cos zero किस क्यों, क्योंकि एम जी और displacement both are in the same direction, plus work done by the air resistance हमें नहीं पता, ये आपका हो गया 250, तो कॉस जीरो की वैल्यू वन, पाँच दूनी दस यानी एक हज़ार, तो work done by the air is equal to 250 minus में 1000, मतलब में माइनस में 750 जूल जितना कार्य हुआ होगा work done by the air resistance. आई बात समझ में? तो ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है how to apply work energy theorem. Work energy theorem में सबसे पहला स्टेप होना चाहिए चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाल लो। फिर ये देखो एफबीडी बना के, यहाँ पर एफबीडी बनाओगे तो एमजी और एयर रेजिस्टेंस ही तो है कि कितने फोर्सेस मौजूद हैं, उन तमाम फोर्सेस की वजह से हमें वर्क डन निकालना है। एक और बहुत अच्छा सा पैटर्न लेता हूं बच्चा, जिससे आपको और क्लैरिटी मिलेगी। जरा इस सवाल देखिए, एक बॉक्स है, मास 10 किलो का है, 20 मीटर पर सेकेंड से इसको ऊपर की तरफ फेंका, as shown in the figure, the coefficient of friction between the box and the plane is 0.5. Find the distance traveled by the box on the plane before it stops for the first time. ये इस तरीके का बहुत ही प्यारा सा सवाल है। 37 डिग्री का एंगल है, कितने किलो का बॉक्स है बच्चा लोग? ये चल रहा था 20 मीटर पर सेकेंड से, मास इसकी दे रखी है 10 किलो बराबर। फिर कहता है कि जब ये रुका तो इसने कितना डिस्टेंस कवर किया, ये यहां पर आ गया, कितना किलो था, 10 किलो। तो जब ये रुका तो इसकी जो वेलोसिटी हो गई यहाँ पर 0 मीटर पर सेकेंड हो गई। यहाँ एंगल 37 डिग्री है और कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी हमें पता चल गया, ये रहा 0.5। अब देखिए ध्यान से, क्या हमें वेलोसिटी पता है? हाँ, हमें ये निकालना है कि रुकने से पहले ये कितनी दूरी कवर किया है। हमें यहाँ पे ये निकालना है कि ये डिस्प्लेसमेंट कितना है। मुझे वेलोसिटी दिख गया है, वेलोसिटी जैसे ही दिख गया मैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकालूंगा एकदम धड़ल्ले से। Final 0, initial half, mass 10, v का स्क्वायर 400, ये कट गया पांचों के 20, यानी कि माइनस में 2000 joule. This is my change in kinetic energy, this is final, this is initial. Now we have kinetic energy में चेंज, और ये काइनेटिक एनर्जी में चेंज किसके बराबर है? वर्क डन के बराबर by all the forces. Work done किसके बराबर है? तो वहां पर कौन-कौन से फोर्सेस अब हमें वो देखना पड़ेगा, इसलिए हमें इसकी बनानी पड़ेगी एफ बी डी। तो हमेशा नीचे की तरफ होता है एम जी यानी कि 100, इस तरफ कौन सा कंपोनेंट हो गया थीटा 37, तो 100 कॉस सैंतीस चार बटे पाँच, और ये बच्चा हो जाएगा 100 साइन सैंतीस तीन बटे पाँच, पाँच से काटा 80 न्यूटन, ये आपका हो गया 60 न्यूटन। और भी कोई फोर्सेस हैं बॉडी पे? यस, फ्रिक्शन फोर्स। बॉडी ऊपर जा रही है, फ्रिक्शन फोर्स कहाँ लगेगा? पीछे की तरफ। फ्रिक्शन फोर्स कैसे निकालते हैं? म्यू इंटू एन से। म्यू कितना है? 0.5 यानी पाँच बटे दस, और एन कितना है? एम जी के बराबर यानी कि 80। तो ये कितना हो गया? 40 न्यूटन। फ्रिक्शन आपका कितना हो गया? 40 न्यूटन। और ये फोर्स कितना लगा? 60 न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है? डी। बट दिमाग लगाइए, डिस्प्लेसमेंट कहाँ है? इधर। एम जी कहाँ लग रहा है? एम जी साइन थीटा इधर। और फ्रिक्शन भी कहाँ है? यहाँ पे। एंगल कितना हुआ? 180, because the displacement is in this way and both the forces are in the opposite direction, that's why the angle is what? That is 180 degree. तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे work done by friction plus work done by the gravitational force is equal to minus में 2000 joule. So work done by the friction कितना हो गया बच्चा? माइनस में 40 into D minus में 60 into D is equal to 2000 minus में, तो आपका D बराबर हो गया 2000 डिवाइड बाई छः चार दस, सौ ना, हाँ, ये आ गया आपका 20 मीटर। तो रुकने से पहले वो 20 मीटर जितनी दूरी, रुकने से पहले यानी वेलोसिटी जब जीरो हो गई तो वो 20 मीटर जितना डिस्टेंस कवर कर चुका होगा। आई बात समझ में अच्छे से? तो हमें Work-Energy Theorem को इस तरीके से अप्लाई करना है। उम्मीद कर रहा हूं बच्चा आपको मजा आ गया है। अब अगर मजा आया है तो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। आइए देखिए, kinetic energy of a particle is increased by 300%, find the percentage error in its momentum. तो काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में ये रिलेशन है, that is P square by two M. ये हमारा इक्वेशन 1 हुआ। अभी मुझे मोमेंटम में चाहिए ना, तो P is equal to क्या हो जाएगा? अंडर रूट में टू एम के। इसे हम इक्वेशन 1 लेते हैं। अब मान लीजिए कि जो फाइनल मोमेंटम है वो P डैश है, मास वगैरह में तो कोई चेंज है नहीं, बट काइनेटिक एनर्जी 300% बढ़ गई। हम कहते हैं 10% किसी भी बॉडी में बढ़ गया तो वास्तव में वह वैल्यू 110/100 हो गई। What I am doing, simply I am adding 10%, तो 110/100। अगर मैं कहता हूं 10% डिक्रीज हो गया, इसका मतलब है 90/100, that is 0.9, here it is 1.1। Same way में हम कह रहे हैं 300% का बढ़ जाना, 100 में जोड़ दीजिए, यहाँ 100 में 10 जोड़ा था 110 आया था, 100 में you have to add 300, तो it is now 400 divided by 100, so the value is what, 4। यानी कि काइनेटिक एनर्जी कितना हो गया, 4K टाइम्स।
चमका। तो बाबू लोग P डैश बराबर अगर मैं इस फोर को बाहर निकाल दूं, ध्यान से देखिए, इस फोर को मैं बाहर निकाल दूं तो टू हो जाएगा, टू इंटू टू एम के यानी कि टू पी हो जाएगा। ये मेरा इक्वेशन नंबर टू। अब हमने क्यों निकाला ये ये क्योंकि हमें चाहिए था परसेंटेज इंक्रीज, एंड आपने यूनिट एंड डायमेंशन में पढ़ा था परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, final momentum final value minus initial value upon initial value into hundred percent. हमेशा परसेंटेज ऐसे ही निकालते हैं ना, तो फाइनल की वैल्यू कितनी है, टू पी माइनस में P upon P into hundred, तो कितना हो गया two P minus P, P P cut गया तो हंड्रेड परसेंट। तो काइनेटिक एनर्जी थ्योरम कैसे अप्लाई करना है वो भी सीखा है इस लेक्चर के अंदर, और काइनेटिक एनर्जी थ्योरम के बाद में परसेंटेज के क्वेश्चन कैसे आते हैं वो भी आपको सिखा दिया। चलिए और देखते हैं। यस बच्चा, तो ये हो गया आपका हंड्रेड परसेंट। अब हम अगला जो लेक्चर होगा उसके अंदर सीखेंगे बच्चा party conservative forces, potential energy, potential energy curve, conservation energy का समझ यानी कि मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है एंड ऑल, ये सारी चीज़ें अब हम सीखेंगे हमारे अगले वेडनेसडे की क्लास में। याद रखिए हर मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे आपको नीट की फिजिक्स के लेक्चर्स और केमिस्ट्री के लेक्चर्स मिल रहे हैं बाबू। और आपको sachin sir क्या देते हैं, Tuesday, Thursday and Saturday boards के लेक्चर देते हैं। तो इससे बेहतर आपको कहीं नहीं मिलेगा, यानी कि आपको बोर्ड की भी फिजिक्स मिल रही है और नीट की भी फिजिक्स और केमिस्ट्री मिल रही है। ठीक है, नीट में sachin sir Chemistry के लिए सलोनी मैम, बोर्ड के लिए sachin sir physics के लिए एंड अभिषेक सर केमिस्ट्री के लिए, राइट। तो यार अपना प्यार जरूर दीजिएगा। मैं लेक्चर्स को बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए ये हिस्सा हम सेकंड क्लास में सीखेंगे। अब आप क्या करिए बच्चा, नीट का पी वाई क्यूज मैं आपको दे रहा हूँ हमारे TELEGRAM के अंदर। TELEGRAM में मेरे ये नोट्स जो हैं वो आपको मिल जाएंगे, प्लस क्वेश्चन की प्रैक्टिस मिलेगी। ये जो आज मैंने आपको पढ़ा है कम से कम दस से बारह सवाल आपको मिलेंगे। तो आप फटाफट क्या कर लो, TELEGRAM ज्वाइन कर लो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में more than fifty thousand students are there. इसके अलावा अगर आप पर्सनली पढ़ना चाहते हो, पर्सनल लेवल पर अपने डाउट सॉल्व करना चाहते हो, तो बेटा पूरे भारत में, पूरे भारत में ऐसा कहीं सिस्टम नहीं मिलेगा कि जहां पर एक ही टीचर आपके लिए सारी चीज़ें कर रहा हो। आपका डाउट, आपका डीपी पे डिस्कशन, आपसे पर्सनल टच, कोई भी प्रॉब्लम होगा ना, मैं आपसे कनेक्टेड रहूंगा इन जस्ट एट थाउजेंड रुपीज़। इस एट थाउजेंड को किसी और के साथ कंपेयर मत करिए, बिकॉज बाकी जगह एडटेक है। This is not edtech, this is feel only BABA SSP Only BABA SSP is for you मेरी जान। आठ हज़ार रुपये आपके सपनों के आगे कुछ भी नहीं है, तो फ़ोन करिए, मुझसे बात कर लीजिए। 7984294085 पर शुक्ला जी फ़ोन उठाएंगे। आप पहले उनसे समझ लो कि भैया मुझे पेड बैच sachin sir का ज्वाइन करना है, क्या क्राइटेरिया है, क्या एक बार sachin sir से बात हो सकती है। आप अपनी पहले प्रॉब्लम बता दो, फिर मैं आपसे वन ऑन वन बात कर लूँ। बट आप कहीं पर भी पढ़ रहे हैं, फिजिक्स में दिक्कत आ रही है तो ज्वाइन करो पेड बैच हमारा सक्सेस मंत्रा बॉक्स, बिकॉज आप कहीं भी पढ़ रहे हो बच्चा समझ में नहीं आ रहा है ना, तो फिजिक्स में मार्क्स नहीं आएगा। और फिजिक्स में 50 से 60 मार्क्स की कमी ना आपका रैंक पीछे कर देती है। और मैं गारंटी दे रहा हूं आपको कि आप मेरे सक्सेस मंत्रा बॉक्स को ज्वाइन करोगे ना, 160 प्लस मार्क्स, पेपर आसान रहा, पेपर आसान मेरे से पढ़ोगे लगेगा ही लगेगा। 180 से 180 का टारगेट है, बट मैं झूठे वादे नहीं करता। पेपर टफ भी आ गया ना तो भी गारंटी है बेटा 160 प्लस मार्क्स BABA SSP के प्रहार Batch को ज्वाइन करके आप ला सकते हो। और अभी देर नहीं हुई है, सिर्फ 3 से 4 चैप्टर खत्म हुए हैं जिनका आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा। और गेस व्हाट, यही चैप्टर्स जो आपको रिकॉर्डिंग्स मिले हैं वो मैं वापस लाइव भी पढ़ाऊंगा, सिलेबस खत्म करूंगा तब। आज ज्वाइन करोगे तो ये chapter we have just started, work power energy, तो देर मत करना, ज्वाइन कर लेना अगर आपको लगता है कि ज्वाइन करना है तो। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें एंड मुस्कुराहट के साथ फिजिक्स पढ़ते रहें। Bye, take care, love you all, जय हिंद।